So hey guys welcome back to another video of XC Gaming and this is the video number 41 of tournament series. तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग ग्रेनेड्स की कुछ टिप्स मतलब उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं और वीडियो बहुत ज़्यादा डिले है इस पूरे तीन दिन की डिले होगी मतलब तीन चार दिन की तो बहुत बहुत सॉरी भाई। क्या बताएँ यार, थोड़ा सा काम मतलब पड़ जाता है और उसके बाद बारिश का मौसम है तो यार वॉइस ओवर करने में प्रॉब्लम हो जाती है मतलब बहुत ज़्यादा नॉइस आती है तो इसलिए मैंने मतलब एक बार वीडियो बना के दोबारा डिलीट कर चुका हूँ, उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी उसमें। और फिर इस वीडियो का अंत ज़रूर देखना, वैसे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबा देना ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए। और वैसे भी यार हम लोग टूर्नामेंट की मतलब टूर्नामेंट से रिलेटेड टिप्स डालते रहते हैं और कुछ नया हम लोग ट्राई करते रहते हैं। और वैसे भी यार आपको बहुत अच्छा कुछ मिल जाएगा यहाँ पर इस चैनल पर अगर अच्छा लगेगा मतलब होपफुली अच्छा तो लगेगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो भाई, ग्रेनेड मारने के लिए कुछ चीज़ों का ध्यान ज़रूरी रखना होता है। मतलब पहली बात तो ग्रेनेड एक नॉर्मल ग्रेनेड होता है, उसमें जो कुक फीचर होता है बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है और उस ग्रेनेड को एडवांस बना देता है। ओके, इससे आप क्या कर सकते हो, पूरी पूरी स्क्वाड WIPE आउट कर सकते हो। सीरियसली बताऊँ तो मतलब हलवे में है, एकदम समझ लो एकदम हलवा है इसको सीखना। ओके, पहली बात तो ये कुक वाला जो फीचर है वो बहुत ओपी है। और दूसरी बात आपका एम मतलब एम परफेक्शन जिसको बोलते हैं वो एकदम परफेक्ट होना चाहिए। एम परफेक्शन मतलब मैं समझा दूंगा कि क्या होता है। और बाकी आपकी टाइमिंग बहुत ज़्यादा मैटर करती है, टाइमिंग बहुत ज़्यादा मैटर करती है। कभी कभी क्या होता है कि लोग ग्रेनेड फेंकते हैं और टाइम और एम परफेक्शन, अगर एम परफेक्शन सही से नहीं होता तो ग्रेनेड तुम्हारे ऊपर गिर जाता है, तुम डाउन हो जाते हो। मेरे साथ बहुत बार हुआ है, मैं सब मतलब डीप जात के मतलब एक्सपीरियंस करके बता रहा हूँ। और उसके बाद टाइमिंग का क्या सीन होता है, अगर टाइमिंग से नहीं डालोगे ग्रेनेड, ठीक है, और अगर इधर उधर डाल दिए, टाइमिंग की बात करूँ सॉरी, अगर आगे पीछे डाल दिए तो बंदे इधर उधर मूव कर जाते हैं, तो वहाँ पर डैमेज कम लग पाता है और उनको मतलब वो तुमको स्पॉट कर लेते हैं कि सामने बंदा है, तो उन वो मतलब वो मिलकर मार देते हैं या फिर वो मिलकर तुमको मार सकते हैं। ओके, तो इस बात का ध्यान रखना। हाँ, और एक चीज़ एम परफेक्शन में एक और चीज़ होता है, एक और चीज़ क्या होता है, देखो कभी कभी तुम्हारा एम अगर तुम बंदे के ऊपर करके ग्रेनेड मतलब कुक करके मार रहे हो और मारने के साथ साथ अगर तुमने वो वैगर यार क्या बताऊँ बीस टन लगा रखा है और तुम्हारी उससे डिस्टेंस ज़्यादा हो जाती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है और तुम ग्रेनेड दूर फेंक दिए तो डैमेज बहुत कम लगेगा, उससे भी तुम मतलब स्पॉट कर लिए जाओगे। लेकिन बीस्टन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। अगर आप एक मतलब ग्रेनेडर हो, मतलब अपनी टीम में आप ग्रेनेड बहुत अच्छा फेंकते हो फिर लॉन्चर वगैरह मतलब जो भी इसका इस्तेमाल करते हो, लेकिन मेरी बात मानना तो आप मतलब इतना प्रेफर मत करना। अगर आप टॉपअप वॉपअप नहीं करते हो, आप एकदम नॉर्मल प्लेयर हो, एकदम ई स्पोर्ट एथलीट हो, बाकी मतलब टॉपअप पे फोकस नहीं करते हो तो बिल्कुल भी मत खरीदना इसको। ओके, आप ऐसे भी बहुत ज़्यादा परफेक्ट बन सकते हो, बस उसमें थोड़ी सी एडवांटेज ये मिल जाती है कि तुम ज़्यादा डिस्टेंस मतलब ट्रैवल कर सकते हो और इसमें तुम डिस्टेंस ट्रैवल कम कर सकते हो, लेकिन अगर तुम आगे बढ़ के चले जाओगे तो तुमको डिस्टेंस मिल जाएगी। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? थोड़ा सा तुम आगे बढ़ जाना कुक करते वक्त तो तुमको मतलब उतनी डिस्टेंस मिल जाएगी। आप कहाँ कुक करोगे, ग्लूवल के अंदर करोगे ना, और या फिर किसी घर के अंदर बंदे बैठे होंगे वहाँ पर करोगे, शेल्टर के मतलब कवर लेके बैठे वहाँ पर मारोगे, और कहाँ मारोगे, या फिर फाइट चल रही है, आप पीछे से ग्रेनेड से कवर दोगे, यही सब तो होता है ओके तो गाइस इन सब चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये छोटी छोटी टिप्स आपको बहुत ज़्यादा मतलब परफेक्ट बना देती है किसी एक पार्टिकुलर फील्ड में। तो इन सब बातों का ध्यान रखना कि एम परफेक्शन और आपकी टाइमिंग बहुत ओपी होनी चाहिए और ग्रेनेड कुक करने की टाइमिंग वही मतलब बहुत ओपी होनी चाहिए, वरना कभी कभी साला मैं अपने ऊपर ही फोड़ लेता हूँ, क्रोनो लगा लेता हूँ, क्रोनो के अंदर ही ग्रेनेड गिरा लेता हूँ। अब देखो TOURNAMENT में कैसे एम परफेक्शन को कैसे मतलब एकदम सॉर्ट आउट करें, एकदम सेट कर ले एकदम हंड्रेड परसेंट जैसे, और कैसे ग्रेनेड को कुक करें और कब कब कोई कौन सी ऐसी सिचुएशन जहाँ पर आपको ग्रेनेड फेंकनी चाहिए। पहली बात तो ध्यान रखना, कभी भी अगर तुम्हारी स्क्वाड अलाइव है, अगर तुम तुम्हारी स्क्वाड पूरी अलाइव है और उसमें किल पॉइंट बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं TOURNAMENT में, और सामने अगर तुम्हारे एक दो बंदे हैं तो ग्रेनेड कुक मत करना, मेरा कहना मानना, ग्रेनेड को वेस्ट मत करना। अगर दो बंदे हैं तो कुछ हद तक की मतलब ten percent, sorry ten percent कम हो गया, फिफ्टी परसेंट आप यूज़ कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन कभी भी अगर एक प्लेयर है, सोलो बैठा हुआ है, डुओ है, तो वहाँ पर ग्रेनेड यूज़ करना मतलब उतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता। और कभी भी देखो जहाँ पर पूरी स्क्वाड बैठी है या फिर थर्ड पार्टी कर रहे हो आप, सबसे बड़ी बात आप ध्यान से सुनना मैं क्या बोलने चाह रहा हूँ, यूज़ कब करते हैं, कौन सी मतलब ऐसे मतलब स्पेसिफिक टाइम पीरियड जहाँ पर आपको ग्रेनेड यूज़ करनी चाहिए। पहली बात तो आपको जहाँ पर स्क्वाड मतलब स्क्वाड होती है वहाँ पर ग्रेनेड एकदम शार्पली यूज़ करना है, ठीक है, ताकि मतलब बंदों को भनक ना लगे। या भनक लग गई फिर भी आप ग्रेनेड यूज़ कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन भनक लग जाएगी तो वो लोग आपको मारने का पूरा फुल ट्राई करेंगे, because उनके पास एक डिसएडवांटेज ये रहेगा कि आप ग्रेनेड से उनको मार सकते हो, ओके। अगर आप वो कवर में बैठे हुए एनिमी, तो अगर आप नीचे हो या फिर आप कहीं हो, आप कवर में ग्रेनेड मार रहे हो, ओके। गाइस कभी कभी क्या होता है कि बंदे मतलब फाइट कर रहे होते हैं, मतलब दो टीम्स आपस में फाइट कर रही हैं, तुम जाकर थर्ड पार्टी करने का ट्राई कर रहे हो। बाकी तुम्हारे जो तीन प्लेयर्स रहेंगे, रसर, असॉल्टर, सपोर्टर और जो भी है, मतलब स्नाइपर प्लेयर जो भी है, ग्रेनेड एक बंदा चलाएगा, कोई भी चला लो जिसको परफेक्ट आता है। ये सब मत पूछना कि कौन सा रोल किसके लिए बेस्ट होता है, मतलब ग्रेनेड के लिए। देखो भैया, जो लॉन्चर चलाता है उसको ग्रेनेड चलाना आता होगा, सिंपल सी बात है। सपोर्टर को आता होगा, रशर को आता होगा, लेकिन जो परफेक्ट चलाता है उसको देना ग्रेनेड। ऐसा नहीं कि हाल में हवा में फेंक दे रहा है, मतलब डैमेज नहीं लग रहा, अरे दो तीन ग्रेनेड फेंके चलेगा, डैमेज नहीं लगे, लेकिन बहुत सारे ग्रेनेड जब मार रहा है तो बंदे डाउन निकलने चाहिए, किल पॉइंट निकलने चाहिए वहाँ पे। हाँ, अभी अगर कोई कवर दे रहा है, सपोज कर लो एक रशर रश कर रहा है और असॉल्टर रश कर रहा है, स्नाइपर प्लेयर मतलब वहाँ पर थर्ड पार्टी कर रहे हैं, रश नहीं कर रहे, थर्ड पार्टी कर रहे हैं, ओके। अभी तुम सपोर्टर पीछे खड़े हुए हो, वहाँ पर पीछे नहीं खड़े होना है, उनके पीछे जाना है जो बंदे आगे रश करके मार रहे हैं, मतलब तुम्हारे जो टीममेट्स हैं दूर से कवर दे रहे हैं। रश उतना रश नहीं करना है कि शॉर्ट रेंज में चले जाओ, हमेशा थर्ड पार्टी लॉन्ग रेंज से करना। और वहाँ से अगर तुम कवर दे रहे हो, मतलब उनको मार रहे हो, कवर काहे दोगे भैया, उनको मारोगे ना, किल पॉइंट अगर निकाल रहे हो तो ग्रेनेड भैया खतरनाक फेंकते रहो, कुक कुक मत करो, कर सकते हो तो कर लो, लेकिन उतना टाइम कम रहता है, क्योंकि अगर तुम कुक करने में लग जाओगे तो वो मतलब किल चले जाएंगे, सामने वाली पार्टी मतलब किल जो है ना इधर उधर, या फिर इनके किल उनको चले जाएंगे, उनके किल इनको। अगर वहाँ पर सामने फाइट चल रही तो तुम ग्रेनेड की बौछार कर दो ऊपर से, पहली बात तो वो डैमेज रहेंगे, दूसरी बात तो उनको कवर नहीं मिल पाएगा, तीसरी बात तो उनके मतलब सामने आमने सामने पहले फाइट हो रही है उसको हैंडल करेंगे या ग्रेनेड हैंडल करेंगे, कम से कम नहीं तो बंदे डाउन निकलेंगे। मतलब मजाक नहीं कर रहा हूँ, अगर तुम्हारे मतलब एट प्लेयर्स आपस में फाइट कर रहे हैं, दो टीम फाइट कर रही है, तो अगर तुम सही डायरेक्शन में और सही जगह ग्रेनेड मारोगे तो ग्लू वॉल लगी है, इधर घर है, इधर ये है, इन सबको मतलब एकदम नेगलेक्ट करते हुए या फिर इनको अगर इंक्लूड भी कर लोगे तो कम से कम नहीं तो तीन चार बंदे डाउन कर दोगे।
मजाक को मत लेना, सीरियस बता रहा हूँ, तीन चार बंदे आराम से डाउन कर लोगे अगर तुम फेंक रहे हो, थर्ड पार्टी कर रहे हो, पूरी तुम्हारी स्क्वाड, तुम ग्रेनेड से नहीं, पूरी तुम्हारी स्क्वाड अगर तुम्हारा सपोर्ट करती है तो। गाइस ये सब बातें हवा में नहीं हो रही है, कुछ बहुत एक्सपीरियंस और कुछ बहुत इन्फॉर्मेशन ग्रैब करने से हो रही है। और खुद मैंने फील्ड में जाकर इसको एक्सपीरियंस किया और मैंने खुद ग्रेनेड मारे बहुत अच्छा, और मैं मतलब खुद की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, बट मैं ग्रेनेड अच्छा मार लेता हूँ। और गाइस परफेक्ट टाइमिंग कैसे आएगी? परफेक्ट टाइमिंग तो आपके भैया प्रैक्टिस ही से आएगी, इसके मतलब इसके लिए कोई स्पेसिफिक टिप्स नहीं है, बट हाँ मतलब आप ध्यान से अगर मतलब कुक करते हो, मतलब अगर बंदे भागते नहीं है, अगर आप अच्छे से कुक करते हो टाइम पे, मतलब टाइम टू टाइम, तो वहाँ पर बंदे आप डाउन निकाल सकते हो। ओके, कोई बड़ी बात नहीं है, बस छोटा मोटा इन्फॉर्मेशन आपको बताना था, ये छोटा मोटा नहीं है। अगर आप इसको ध्यान से सुन लियो वीडियो को और नहीं समझो दोबारा फिर देख लेना वीडियो, कोई दिक्कत नहीं, एकदम आराम से देखो। अगर समझ में नहीं आई है तो मेरे को बोल देना, वीडियो बना दूंगा, लेकिन फिर से आप समझ जाओगे मतलब अच्छे से। इत-, इतना कुछ खास नहीं है, बट थोड़ा सा एम परफेक्शन और आपका टाइमिंग और ये सब चीज़ें आपको डिस्टेंस वगैरह ध्यान में मेंटेन रखते हुए आपको ग्रेनेड कुक करना है, फेंकना है। बाकी आप प्रैक्टिस करते रहो एकदम परफेक्ट हो जाओगे, practice makes a man perfect. और भैया इतना कुक मत करते रह जाना कि तुम खड़े रह जाओ ग्रेनेड हाथ में लेकर और सामने वाला बंदा रश करके चला जाए, मार के चला जाए। ये सब बहुत बार होता है, साला मैं क्लैश स्क्वाड में खड़ा रहता हूँ ग्रेनेड लेकर और मार के चले जाते हैं, तो वो सब पहले होता था लेकिन अब नहीं होता, तो इस बारे में ध्यान रखना थोड़ा सा। And guys you all know practice यानी कि experience, sorry experience practice and tournament is all about experience and practice. तो जब तक ये नहीं है TOURNAMENT में तो तब तक कि पॉसिबल नहीं है, थोड़ा बहुत कर लेना, एडजस्ट कर लेना। तो आज की वीडियो में मेरे को इतना ही बोलना था, कुछ इतना ही कुछ समझाना था। तो अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने मतलब TOURNAMENT प्लेयर्स के साथ। तो this was Sameer, see you in next video guys, till and take care, जय हिंद, जय भारत।